Good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का आपके अपने DHAIRYA CLASSES में। सो, आज की क्लास में हम देखेंगे Digital Electronics और Digital Logic Design का टॉपिक बुलियन अलजेब्रा, जो कि कंटिन्यूएशन में है। हम लोगों ने उसमें लास्ट क्लास में देखा था, जा करके आप देख सकते हैं लास्ट क्लास में छः लॉ हो चुके थे। Boolean law हम लोग देख रहे हैं वन बाई वन, तो हम लोग उसी में कंटिन्यू कर रहे हैं क्लास को। Law number seven, let's see law number seven, छः तक लॉ हो गया है, उसी में कंटिन्यूएशन देख लीजिए। अगर आप, अ, क्लास देखे नहीं है तो क्लास जाके देख लें उसको। Idempotence Law है, नेक्स्ट है Idempotence Law. तो इसका जो लॉ नंबर फर्स्ट होता है वो एंड गेट से रिलेटेड है, मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड है। मल्टीप्लिकेशन में क्या करेंगे, जब ए का मल्टीप्लिकेशन करेंगे सेम वेरिएबल का तो आउटपुट आएगा ए। इसको अगर गेट मीन्स Idempotence मीन्स होता है सेम वैल्यू, वही वैल्यू मीन्स वापस आती है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं ए और ए का एंडिंग करूँ है ना, तो एंड गेट से पास करूँ तो ए आता है। तो अगर सेम वेरिएबल को एंडिंग करेंगे है ना, सेम वेरिएबल को एंडिंग करेंगे तो उसका जो रिजल्ट आएगा वही वेरिएबल आएगा। ओके, अगर सेम वेरिएबल का एंडिंग करेंगे तो उसका रिजल्ट सेम वेरिएबल आएगा, वही वेरिएबल आएगा। उसी टाइप का लॉ नंबर टू है अपना और गेट के लिए, तो ए प्लस ए करूँगा तो इसमें भी ए ही आएगा, ठीक है। तो इसको अगर और गेट से मतलब रिप्रेजेंट करें तो और गेट लगा दिए तो अपना एडिशन से रिलेटेड और ये अपना मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड। तो इसको अगर शब्दों में बोलूँ तो कुछ चीज़ आपका बोल सकता हूँ कि अगर किसी वेरिएबल का ऑरिंग कर रहे हैं है ना, सेम वेरिएबल का ऑरिंग कर रहे हैं तो रिजल्ट सेम आएगा। तो इसको जीरो और वन से पुटअप करके भी देख सकते हैं। अगर ए की वैल्यू इसमें जीरो डालूँ तो zero dot zero equal to zero आएगा, तो A dot equal to one, one के लिए भी कर सकता हूँ, one dot one equal to one, ठीक ना। उसी टाइप का यहाँ भी zero plus zero equal to zero, one plus one equal to one. Okay, hence proved. Next move करते हैं, नेक्स्ट लॉ है निगेशन और Complementation Law. तो निगेशन मतलब निगेशन मतलब अपना है बार से रिलेटेड है ना। तो लॉ नंबर फर्स्ट इसमें बोलता है ए डॉट ए का बार करेंगे, अगर इसको गेट से अगर वर्क को करूँ तो अगर यहाँ पे ए दे रहा हूँ, यहाँ पे ए दा मतलब ए बार दे रहा हूँ, दोनों को मल्टीप्लाई करूँ तो आउटपुट आता है जीरो। तो अगर कोई वेरिएबल और उसका कॉम्प्लीमेंट का अगर एंडिंग करते हैं तो आउटपुट शून्य आता है। उसी टाइप का अगर कोई वेरिएबल और उसका कॉम्प्लीमेंट का ऑरिंग करेंगे तो आउटपुट आता है वन। ये शब्दों में भी पूछ सकता है कभी-कभी एग्जाम में, है ना, कि अगर कोई वेरिएबल है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टाइप का देख सकते हैं, अगर कोई वेरिएबल है और उसका कॉम्प्लीमेंटेड है, दोनों का एंड करेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, तो आंसर आएगा जीरो। अगर कोई वेरिएबल है और उसका कॉम्प्लीमेंट करेंगे और उसका आउटपुट देखेंगे तो आएगा, ऑरिंग करेंगे तो उसका आएगा आउटपुट वन।
इसको हम लोग इससे भी प्रिप कर सकते हैं जीरो और वन से। ए की वैल्यू अगर जीरो लूँगा तो क्या आ जाएगा, जीरो डॉट जीरो का बार इक्वल टू जीरो। इसमें भी सेम टू सेम वन लूँगा तो वन डॉट जीरो वन का बार इक्वल टू जीरो ही आएगा। तो इसमें भी जीरो प्लस जीरो का bar equal to one, one plus one का bar equal to one. So this is called negation और Complementation Law. नेक्स्ट लॉ है Double Negation Law. अगर दो बार निगेशन करूं, दो बार बार चढ़ा दूं तो क्या आता है, तो it state that the double negation of a variable is equal to the variable itself. अगर किसी वेरिएबल का डबल निगेशन करेंगे, दो बार उसमें बार चढ़ाएंगे तो वही वेरिएबल आउटपुट में आएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ए की वैल्यू अगर जीरो लेंगे तो जीरो को दो बार चढ़ाऊंगा तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। ए की वैल्यू वन लेंगे, वन को दो बार चढ़ाऊंगा तो क्या आएगा, वन ही आएगा। तो सेम वेरिएबल आउटपुट में आएगा। एक और लॉ होता है, इसको बोलते हैं Identity Laws. Identity Laws में होता है अगर किसी वेरिएबल को वन के साथ एंडिंग करेंगे, ये वेरिएबल है इसको वन के साथ एंडिंग करूंगा, ए है इसको वन के साथ एंडिंग करेंगे तो आंसर आएगा ए। और अगर किसी वेरिएबल को वन के साथ ऑरिंग करेंगे तो आंसर आएगा one. Okay, so this is called identity law, ठीक है। इसको भी जीरो और वन करके पुट करके आउटपुट लाया जा सकता है, ठीक है। सो नेक्स्ट देखते हैं दो और लॉ, देन उसके बाद देखेंगे De Morgan theorem. Let's see, let's see next law that is called null law. तो Null Laws में क्या होता है देखते हैं। नल मतलब होता है जीरो ना, तो Null Laws देखते हैं। लॉ नंबर फर्स्ट, तो A dot zero equal to zero. तो ए है कोई वेरिएबल, उसको एंडिंग कर रहा हूँ किसके साथ, जीरो के साथ, तो आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा, है ना। क्योंकि ए की वैल्यू अगर जीरो लूँगा तो जीरो आएगा, ए की वैल्यू वन लूँगा तो भी जीरो आएगा। So this law state that the variable ended with zero equal to zero. अगर किसी वेरिएबल को जीरो के साथ एंडेड करेंगे तो आउटपुट जीरो आएगा। लॉ नंबर टू बोलता है A plus zero equal to A. इन दोनों को ऑरिंग करूंगा, अगर ए और जीरो को ऑरिंग करेंगे तो आउटपुट आएगा ए, क्योंकि ए की वैल्यू अगर जीरो लेंगे तो जीरो आएगा, ए की वैल्यू वन लेंगे तो ए आएगा। So this law state that the variable ORed with, with zero equal to variable itself, that is A plus zero equal to A, और A dot equal A dot zero equal to zero, sir that is called null law. बारह नंबर का लॉ है that is absorption law. अब Absorption Law, सॉरी Absorption Law है ना, तो Absorption Law. तो law number first, A plus A B is equal to A. तो ये लॉ बोलता है कि this law state that the ORing of a variable, अगर किसी वेरिएबल का ऑरिंग कर रहे हैं, ये ORing of variable, variable A, ठीक है, ORing of variable A with end of that variable A and another variable B with and of variable A with another variable B is equal to variable itself, is equal to variable A itself. अगर किसी वेरिएबल का ऑरिंग कर रहे हैं उस वेरिएबल का किसी दूसरे वेरिएबल बी के साथ, तो आउटपुट क्या आएगा, सेम वेरिएबल ए आएगा। ठीक है, तो इसको हम लोग गेट बना करके भी प्रूव कर सकते हैं, ट्रूथ टेबल बना के भी प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो ए और बी समझ लो ये है, एंडेड हो गया ए और बी किसके साथ, और हो गया ए के साथ, है ना। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो ए आएगा। तो इसको ट्रूथ टेबल बना के भी प्रूव कर सकते हो, इसको ट्रूथ टेबल बना करके भी प्रूव किया जा सकता है। उसी से मिलता जुलता दूसरा लॉ, लॉ नंबर टू, है ना। ए की वैल्यू जीरो और जीरो वन जीरो वन लेकर के अगर प्रूव करना चाहें तो प्रूव कर सकते हैं। इस, मतलब इस साइड का वैल्यू और ए का वैल्यू सेम आएगा। लॉ नंबर टू बोलता है A into A plus B equal to A. ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, एंडिंग ऑफ वेरिएबल। ये वेरिएबल है, इसका एंडिंग कर रहे हैं किसके साथ, with the ORing of that variable A and another variable B, with ORing of that variable, ORing बोल सकते हैं, ORing of that variable A with another variable B is equal to variable itself, that is A itself. तो ए का अगर एंडिंग कर रहे हैं ए और अनदर वेरिएबल बी के साथ, ऑरिंग के साथ इसका एंडिंग कर रहे हैं, तो आउटपुट क्या आएगा, ए वेरिएबल ही आएगा। तो सेम टू सेम इसको इस टाइप का गेट बनाया जा सकता है और ट्रूथ टेबल से भी प्रूव किया जा सकता है। Let's see the De Morgan theorem. De Morgan theorem देख लेते हैं, ठीक है। सो De Morgan theorem देखते हैं। De Morgan theorem बहुत महत्वपूर्ण है, ओके, उसको अच्छे से समझना है, इसको छोड़ना नहीं है, एग्जाम में भी कभी-कभी आ जाता है। ठीक, स्टेटमेंट आ जाता है। लॉ नंबर फर्स्ट इसके दो लॉ होते हैं, ए प्लस बी का बार इक्वल टू होता है A bar dot B bar. Okay, A plus B का बार इज इक्वल टू होगा A bar dot B bar. तो ए प्लस बी का ऑरिंग का अगर कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो दो कॉम्प्लीमेंटेड एंड आएगा। गेट की भाषा में बोलूँ तो ए प्लस बी दो वेरिएबल का ऑरिंग का कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो दो कॉम्प्लीमेंटेड वेरिएबल का एंडिंग आता है। तो इसको शब्दों में बोलूँ, इस लॉ को लिखना है, एग्जाम में आएगा पाँच नंबर में, तो लिखना है these law state that the complement, the complement of a sum of variable is equal to the, the complement of sum of variable, है ना, complement of sum of variable is equal to the product of their individual content, product of their individual complement, है ना। तो इसको हिंदी में बोलूँ तो अगर किसी दो वेरिएबल के जोड़ का कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू उनके कॉम्प्लीमेंट का मल्टीप्लिकेशन, किसी दो वेरिएबल के जोड़ का कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू उनके कॉम्प्लीमेंट का मल्टीप्लिकेशन होता है। गेट की भाषा में बोलूँ तो दो वेरिएबल का ऑरिंग का complement equal to complemented ended, है ना। तो ये अपना लॉ नंबर फर्स्ट है, भूलना नहीं है, एग्जाम में आएगा पाँच नंबर में तो लिखना है। एल एच एस देखो, एल एच एस क्या है, ए और बी का आरिंग है, ए प्लस बी और गेट लग गया, उसके बाद उसको नॉट गेट से पास किए तो क्या आएगा, ए प्लस बी का बार। तो ए ओ आई लॉजिक में ऐसा बनेगा। और डायरेक्टली इसको स्पेशल गेट नॉर गेट लगा देंगे तो नॉर गेट का आउटपुट है ए प्लस बी का bar is equal to NOR gate. Right hand side देखो, राइट हैंड साइड में ए बी का बार बार है तो ए और बी का ये ए बार हो जाएगा, ये बी बार हो जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वाई इक्वल टू हो जाएगा A bar dot B bar. NOT gate नहीं लगाना है अपने को अगर, तो दोनों नॉट गेट की जगह मैं बबल डाल सकता हूँ, इसको एंड कर सकता हूँ ए और बी, तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, same A bar dot B bar, यहाँ बबल लिख दिए। तो ये अपना जो नॉर गेट है इज इक्वल टू क्या है, bubbled AND gate. NOR gate equal to bubbled AND gate, bubbled है, इनपुट में बबल है, ये नॉर गेट है, दोनों इक्विवेलेंट है। ये राइट हैंड साइड, सॉरी ये लेफ्ट हैंड साइड, ये राइट हैंड साइड, दोनों इक्वल हो गए। ट्रुथ टेबल देख लो, एल एच एस का ट्रुथ टेबल देखो, आर एच एस का ट्रुथ टेबल देखेंगे, कलर चेंज कर लेते हैं। देखो ए और बी इनपुट लिए zero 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 one one zero one one, A plus B और इन कर दिए zero plus zero zero, zero plus one one, zero one plus one one, sorry one plus zero one, one one, one plus one one. अब उसका कॉम्प्लीमेंट कर दिए, जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो, वन का जीरो, ठीक। तो ये अपना मिल गया ये वाला टर्म, ठीक। अब देखो R H S A B zero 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 one one zero one one, A का कॉम्प्लीमेंटेड तो जीरो का कॉम्प्लीमेंट वन, जीरो का कॉम्प्लीमेंट वन, वन का कॉम्प्लीमेंट जीरो और वन कॉम्प्लीमेंट जीरो, ठीक। और बी का कॉम्प्लीमेंट जीरो का कॉम्प्लीमेंट वन, वन का कॉम्प्लीमेंट जीरो, जीरो का कॉम्प्लीमेंट वन, वन का कॉम्प्लीमेंट जीरो। अब क्या करना है, प्रोडक्ट करना है दोनों को, तो one dot one one, one dot zero zero, zero dot one zero, zero dot zero zero. तो देखो इन दोनों को ए प्लस बी का bar is equal to A bar plus B bar, one triple zero one triple zero, hence proved, verify हो गया, वेरीफाइड, ठीक। अब देखो आगे, इस लॉ को नंबर ऑफ वेरिएबल के, के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है। तो अगर मेरे पास इसमें केवल दो वेरिएबल थे, अगर तीन चार वेरिएबल हैं तो A plus B plus C plus D plus करके डैश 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 का बार इक्वल टू हो जाएगा ए का बार डॉट बी का बार डॉट सी का डॉट सी का बार डॉट डी का बार, लाइक दैट।
ओके, उसी टाइप का अगर जोड़ी के साथ वेरिएबल है, पेयर के साथ, A B plus C D plus E F G plus करके इस टाइप का है, बार है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इंडिविजुअल इंडिविजुअल ले सकते हैं, ए बी का बार, सी डी का बार, ई एफ जी का bar. We can write like that also. So this is law number one. Let's see law number two. तो De Morgan THeorem का लॉ नंबर टू, ये हुआ लॉ नंबर वन। लॉ नंबर टू देखते हैं, तो लॉ नंबर टू भी याद रहना चाहिए, है ना। लॉ नंबर वन देख लिए, लॉ नंबर टू में हो जाएगा ए डॉट बी का बार इक्वल टू हो जाएगा एक बार प्लस बी का बार। दो वेरिएबल का एंड करके अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो उसके कॉम्प्लीमेंटेड का और होगा, है ना। So these law state that sentence इसका the complement of the product of variable, product of variable का कॉम्प्लीमेंट है ना, the complement of the product of variable is equal to the sum of their individual complement, है ना। तो अगर किसी दो वेरिएबल का कॉम्प्लीमेंट करके उसका प्रोडक्ट करते हैं तो उसका जो आउटपुट रहेगा वो क्या रहेगा, उनके कॉम्प्लीमेंट का सम रहेगा। अगर दो वेरिएबल गेट की भाषा में बोलूँ तो अगर दो वेरिएबल का एंड करके उसका कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो उनके कॉम्प्लीमेंटेड का आर रहेगा। तो ये लॉ नंबर टू। एल एच एस वाला देख लेते हैं, पार्ट ए बी का बार, तो ए बी हो जाएगा एंड गेट और नॉट गेट से पास करेंगे तो ए बी का बार मिल जाएगा, वाई इक्वल टू। इसके इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, सीधा ये ए वाई लॉजिक से हो जाएगा ऊपर वाला पोर्शन, और ये वाला पोर्शन सीधा यूनिवर्सल गेट से नैंड गेट का आउटपुट होता है ए बी का बार, पता है गेट तो पढ़े ही हो गया है ना। राइट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड में क्या है, A bar plus B bar, तो ए का नॉट गेट से पास किए तो ए बार, बी को नॉट गेट से पास किए बी बार, और लगा दिए तो वाई इक्वल टू हो जाएगा A bar plus B bar. इसी को ए वाई लॉजिक से था ये, बबल चढ़ा सकते हैं इसमें इनपुट में, नॉट गेट ना यूज करके बबल चढ़ा सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, NAND gate equal to bubbled OR gate, bubbled OR gate. So this is the conclusion, NAND gate equal to bubbled OR gate, दोनों बराबर है। आगे बढ़ते हैं, ट्रूथ टेबल देखो। सबसे पहले अपना है L H S. L H S में क्या है, ए है, बी है, A plus B, A dot B के बार, zero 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 one one zero one one, दोनों का multiplication zero dot zero zero, zero dot one zero, one dot zero zero और वन डॉट वन वन, इनका कॉम्प्लीमेंट जीरो का वन, जीरो का वन, जीरो का वन, वन का जीरो। राइट हैंड साइड देखो, A B A bar B bar A bar plus B bar, A B zero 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 one one zero one one. अब देखो ए बार तो जीरो का वन, जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो, और है अपना बी बार जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो। अब क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, one plus one one, one plus zero one, zero plus one one, zero plus zero zero. देखो ये वाला कॉलम, ये वाला कॉलम इक्वेट करें, दोनों इक्वल है, verified, this law is verified. इसको भी डिफरेंट नंबर ऑफ वेरिएबल्स के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ए बी सी डी का bar equal to A bar plus B bar plus C bar plus D bar dash dash dash. A B है अलग, सी डी है, ई एफ जी है, अगर एंडिंग एंडिंग अलग अलग है विद ब्रैकेट है ना, तो ए बी का बार प्लस सी डी का बार प्लस सी एफ जी का bar plus dash dash dash. So ये दो महत्वपूर्ण लॉ हैं डी मॉर्गन के, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है जिसको बोलते हैं Duality. तो देखते हैं What is Duality, एक मिनट देख लेते हैं, देन कंक्लूड करेंगे Duality. तो देखो Duality क्या होता है, last topic then conclude, okay. तो Duality में क्या करेंगे, जो भी बुलियन आइडेंटिटी रहेगा, given a Boolean identity we can we can produce a dual identity. Dual identity को मिला के बोलते हैं duality, dual identity, duality. By changing all plus sign to dot sign and all dot sign to plus sign, okay. तो जो भी प्लस साइन रहेगा उसको रिप्लेस कर देंगे डॉट से, और जो भी डॉट रहेगा उसको रिप्लेस कर देंगे प्लस से। मतलब और गेट रिप्लेस हो जाएगा एंड गेट से, और एंड गेट रिप्लेस हो जाएगा और गेट से। सिंपल गेट की भाषा में अगर बोला जाए तो। आगे बढ़ते हैं, और complementing all zeros and ones, तो जीरो को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, मतलब जीरो को वन से रिप्लेस कर देंगे और वन को जीरो से रिप्लेस कर देंगे, ओके। बट एक चीज़ और, the variable are not complemented in this process, very important. Duality process में वेरिएबल कॉम्प्लीमेंटेड नहीं होता है, जो वेरिएबल रहेगा वही वेरिएबल रहेगा। अगर ए है तो ए ही रहेगा, ए बार है तो ए ही रहेगा, ये दोनों कॉम्प्लीमेंट नहीं होंगे, वेरिएबल कॉम्प्लीमेंट नहीं होंगे। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं Duality के। तो गिवन एक्सप्रेशन है ये अपना, और इसका अपने को डुअल डुअल आइडेंटिटी निकालता है ना। तो zero bar equal to one है, तो बार का तो बार रहेगा और ये जीरो रिप्लेस हो जाएगा वन से, और ये वन रिप्लेस हो जाएगा जीरो से। क्यों? क्योंकि कॉम्प्लीमेंट करना है, जीरो को वन से रिप्लेस करना है, वन को जीरो से रिप्लेस करना है। आगे बढ़ते हैं, ये जीरो रिप्लेस हो जाएगा वन से, ये डॉट रिप्लेस हो जाएगा प्लस से, ये वन रिप्लेस हो जाएगा जीरो से, और ये जीरो रिप्लेस हो जाएगा वन से।
Next zero dot zero, zero dot zero equal to zero, zero replace हुआ वन से, डॉट रिप्लेस हुआ प्लस से, जीरो रिप्लेस हुआ वन से और जीरो रिप्लेस हुआ वन से। नेक्स्ट ए प्लस बी का bar is equal to A bar plus B bar, dot replace हुआ प्लस से, ए बार का ए बार हुआ, कॉम्प्लीमेंट नहीं हुआ, ये डॉट ये प्लस है, प्लस रिप्लेस हुआ डॉट से, B bar. Last one, A replace हुआ वेरिएबल कोई कॉम्प्लीमेंट नहीं, वेरिएबल कोई मतलब चेंजेस नहीं, डॉट है प्लस ए बार हो जाएगा, जीरो है वन हो जाएगा। ओके, एक टास्क आप लोगों के लिए, अगर एक, अगर एक्सप्रेशन ये है A B D plus A B C D equal to A B D, इसका ड्यूअल क्या होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आपको Duality कॉन्सेप्ट, Duality कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है तो इसका ड्यूअल जो है ये कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, है ना। So this is all about De Morgan theorem and कुछ लॉ देखिए बुलियन के और Duality देखे हमने, है ना। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, ठीक है। वीडियो अगर लाइक, वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम चैनल अगर हमने ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। सो, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।